नमस्कार दोस्तों, तो इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि किस तरह से UPI पेमेंट के थ्रू हम अपना inDriver वैलेट यहाँ पे अपडेट कर सकते हैं या उसमें किस तरह से हम पैसे डाल सकते हैं। तो पैसे डालने के लिए हमारा पूरा प्रोसेस आप ध्यान से देखिए, इसमें आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। बहुत ही आसान प्रोसेस है। हमने यहाँ पे पे क्लिक किया, फिर यहाँ पे टॉप अप अकाउंट पे क्लिक करेंगे हम। अब हम जाएंगे बैंक ट्रांसफ़र पे। बैंक ट्रांसफ़र पे क्लिक करने के बाद हमारे पास दो ऑप्शन आते हैं, नेट बैंकिंग और UPI. नेट बैंकिंग का मैं आपको ऑलरेडी दूसरी वीडियो में बता चुका हूँ। तो यहाँ हम बात करेंगे UPI के बारे में। सबसे पहले हमें यहाँ पे ऊपर UPI पे क्लिक कर देना है। उसके बाद पेमेंट डिटेल्स में अपना नाम भरना है, सिटी भरनी है। सिटी भरने के बाद अपना एड्रेस डालना है यहाँ पे, और एड्रेस डालने के बाद आपको ईमेल आईडी और पैन कार्ड की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे अपनी आप ईमेल आईडी डाल दीजिए और पैन कार्ड अपने पास रख लीजिए ताकि पैन कार्ड का नंबर आप गलत ना भरें, क्योंकि यदि आप गलत भरते हैं तो बाद में इश्यूज़ हो सकते हैं। तो अब यहाँ पे मैं अपना पैन कार्ड नंबर यहाँ पे एंटर कर रहा हूँ और पैन कार्ड एंटर करने के बाद आपके पास अगला ऑप्शन है टॉपअप अमाउंट में, जिसमें आप मिनिमम सौ रुपये से आप शुरुआत कर सकते हैं और आपको जितना भी अमाउंट उसमें टॉपअप करना आप वो अमाउंट वहाँ पे डाल सकते हैं। यहाँ पे मैं सौ रुपये डाल के आपको दिखाना चाहता हूँ कि किस तरह से पेमेंट यहाँ पे हम अपना टॉपअप कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने सौ रुपये डाल दिया, उसके बाद मुझे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। आपके नेटवर्क स्पीड के हिसाब से थोड़ा सा टाइम ले सकता है, जैसे कि अगले पेज पे भी जा रहा है, नेटवर्क मेरा थोड़ा सा स्लो है यहाँ पे, लेकिन उसकी कोई चिंता की बात नहीं, आप आराम से कर सकते हो। अब यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन है, गूगल पे और फ़ोन पे, और साथ ही नीचे बाकी UPI का भी ऑप्शन दिया हुआ है। अगर आप चाहें तो UPI आईडी भी नीचे डाल सकते हैं। अब दोस्तों, जैसा कि मैं अभी यहाँ पे फ़ोन पे यूज़ कर रहा हूँ, तो मैं आपको फ़ोन पे से कैसे पेमेंट करना है मैं वो बता दे रहा हूँ। वही सेम प्रोसेस आपका गूगल पे और बाकी UPI ऐप्स के लिए भी सेम प्रोसेस रहेगा। तो मैंने यहाँ पे फ़ोन पे पे क्लिक कर दिया है और यह अब नेटवर्क स्पीड थोड़ी स्लो है, इसलिए ये अभी लोडिंग ले रहा है। इसको हम पूरा लोड होने देते हैं। देखिए, ये लोड होते ही अपने आप आपके फ़ोन पे ऐप में जाके खुलेगा और ये मेरा फ़ोन पे ऐप खुल रहा है। तो दोस्तों, फ़ोन पे का ऐप खोलने के बाद आपको यहाँ पे अपना पासवर्ड डालना होगा। सिक्योरिटी पर्पज़ के चलते वो चीज़ रिकॉर्ड नहीं हो पा रही है यहाँ पे। खैर, पासवर्ड डालने के बाद आपके पास ये पेज खुल के आ जाएगा। नेटवर्क स्पीड थोड़ी स्लो है, इसलिए थोड़ा सा टाइम ले रहा है ये।
तो दोस्तों यहाँ पे एक पेज आपके पास खुल के आ चुका है जिसमें कि आपका अकाउंट नंबर लिखा है, बैंक लिखा है, आप जिस बैंक के थ्रू पेमेंट कर रहे हो उस बैंक का नाम लिखा है और साथ ही साथ नीचे सेंड का ऑप्शन है। दोस्तों हम यहाँ पे सेंड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और मेरे पास अभी एक नया पेज खुल चुका है जिसमें कि मुझे अपना पासवर्ड डालना है। मैंने अपने यहाँ पे पासवर्ड डाल दिया है और ये देखिए फ़ोनपे की तरफ से मेरे पास नोटिफिकेशन आ चुका है कि आपने सौ रुपये सक्सेसफुली पे कर दिए हैं।
तो दोस्तों कि देखिए कितना आसान था ये, इतना ही करना है आपको। बस वहाँ पे आपको कंफर्म करना है फ़ोनपे पे जाके अपना पासवर्ड के साथ, और ये आपका सौ रुपये वहाँ से डिडक्ट हो चुका है फ़ोनपे की तरफ से। आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन भी आ चुका है।
चलिए दोस्तों, एक बार हम inDriver ऐप भी चेक कर लेते हैं। inDriver ऐप यहाँ पे मैंने खोला है और यहाँ पे inDriver पे भी नोटिफिकेशन आ चुका है कि आपने सौ रुपये यहाँ पे रिसीव कर लिए हैं। तो दोस्तों देखिए कितना आसान है यहाँ पे inDriver अकाउंट में अपना पैसा ऐड करना। यहाँ पे आपने सौ रुपये ऐड कर लिए हैं UPI पेमेंट के थ्रू।